दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग आई होप कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और इंजॉय कर रहे होंगे आप सभी लोगों ने नोटिस किया होगा Recently मैंने Bitcoin Cryptocurrency के उपर दो वीडियोज बनाई थी और प्रॉपर तरीके से आप सभी लोगों को मैंने बताया था कि Bitcoin Cryptocurrency इंजस्टी में इस समय मोमेंटम देखने को मिल सकता है क्योंकि इतिहास गवा है यहाँ पर quarter जो 4 होता है उसमें Bitcoin Cryptocurrency में bull run देखने को मिलता है और अगर हिस्ट्री इस बार भी repeat होती है तो यकीन मानिएं आप लोगों को बहुत बड़ा profit देके जाने वाला है और इसी लिए मैंने आपको बार बार बोला हूँ कि अभी आप लोगों को panic करके sell करने की जरूरत नहीं है अपने portfolio को समाल करके रखना बहुत जादा जरूरी है और जिसने भी अपने emotion को control कर लिया अपने portfolio को hold कर लिया तो उसको करोड़ पती बनने से कोई नहीं रोक सकता है तो आज की वीडियो में हम cover करने वाले हैं कि आखिर bitcoin cryptocurrency की market में next move क्या हो सकता है और bitcoin कितना जादा यहां से pump होने वाला है और सबसे बड़ी important चीज की Bing X cryptocurrency exchange है जो की पूरी worldwide famous है इसमें बहुत बड़ा hack हो गया है और अगर centralized exchange hack होते हैं तो उसका solution क्या है क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा इंडिया का वजीर X exchange बहुत बड़ा cryptocurrency का exchange था लेकिन वो भी hack हो चुका है और उसके जितने भी user है वो अपने fund को यहाँ पर निकाल नहीं पा रहे हैं कोई market में खास update निकल करके नहीं आ रही है तो कहने का मतलब जितने भी centralized exchange होते हैं अगर आप उस पर fund रखते हैं तो अगर वो hack हो जाता है तो उसके बाद क्या होने वाला है और अगर hack हो गया है तो उसका solution क्या है उसके बाद में बात करेंगे Singapore में बहुत बड़ा यहाँ पर 2049 का event चल रहा है उसकी कुछ reality आप सभी लोगों के बारे में बताएंगे और सबसे important चीज कि Singapore के जो government है उसके बारे में कुछ ऐसी strategy बताने वाले हैं 100% free का airdrop share करने वाला हूँ जिसमें आप सभी लोग 2500 से ले करके 500 डॉलर तक free में आप लोग कमा सकते हैं सो चलिए वीडियो सुरू करते हैं सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे कि आखिर bitcoin cryptocurrency की market में क्या चल रहा है तो अभी आप लोगों ने देखा होगा recently जब मैंने वीडियो बनाया था तो जो total market cap थी वो लगबग 2.1 trillion dollar के आसपास में थी लेकिन अभी जब मैं वीडियो बना रहा हो तो 2.22 trillion dollar के आसपास bitcoin cryptocurrency की market increase हो चुकी है तो आप सोचिए कहीं न कहीं जब total market cap में पैसा increase हो रहा है तो उसमें चाहे bitcoin हो, ethereum हो, binance coin हो या फिर जितनी भी cryptocurrencies है हर एक cryptocurrencies में price में increment देखने को मिलेगा bitcoin की यहाँ पर बात कर ले तो अभी recently notice किया होगा 57,000 dollar के आसपास चल रहा था और लोग बहुत ज़ादा negative हो रहे थे लेकिन recently यहाँ पर जैसे ही कुछ momentum बना market में अभी recently आप लोग देख सकते हैं जो FED का rate cut आया है मैंने पिछले वीडियो में cover भी किया था कि इस rate cut की वज़ा से market में momentum देखने को मिलेगा तो अभी current situation में 64,000 dollar को भी touch कर गया है bitcoin और यहाँ पर अगर हम बात कर लें ethereum के price में इसमें भी 10-15% का momentum आ चुका है तो आप सोचिए कहीं न कहीं अगर आपने patience रख करके hold किया हुआ है तो आप लोगों को बहुत बड़ा benefit मिलने वाला है bitcoin के dominance में बात करते है recently आप लोगों ने देखा होगा लगबग 58-59% के आसपास bitcoin का dominance चला गया था लेकिन recently जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो 57% से नीचे आ चुका है bitcoin का dominance इसका मतलब यह होता है कि जो bitcoin का dominance है वो अगर down आएगा तो alt coin में आपको बहुत ही भयानक rally देखने को मिलेगी तो इसलिए bitcoin का जो dominance है वो जितना जादा यहाँ पर dump होगा आप सभी लोगों के लिए उतना जादा beneficial साबित होने वाला है BNB की बात कर लें तो अभी आप लोगों ने देखा होगा कुछ दिनों पहले मैंने वीडियो जब बनाये थे तो 400-400 डॉलर चलते थे लेकिन BNB का price लगबग 570 डॉलर के आसपास में आ चुका है और इसका मतलब यह हुआ कि BNB के price में भी बहुत बड़ा momentum देखने को मिल रहा है वहीं अगर हम alt coins की बात कर लें तो इसमें भी हरी जंडी मिल चुकी है 5%, 10%, 20% तक pump देखने को मिला है और जो छोटे coins थे उसमें 40% तक का भी growth देखने को मिला है तो अभी आप लोगों को क्या करना है यहाँ पर अपने coins को hold रखना है अगर अभी तक वो pump नहीं हुए है तो आने वाले time में उसमें भी momentum आएगा rally आएगी और आपका जो portfolio यहाँ पर थोड़ा सा down है उसकी recovery भी start होने वाली है तो इसलिए किसी को भी panic करने की ज़रूरत नहीं है अब हम यहाँ पर बात करेंगे Bitcoin का USDT का 4 hour rate chart मैंने open करके रखा हुआ है यह Binance का rate chart है आप लोग भी open करके exchange पर देख लीजिएगा simply यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो recent यहाँ पर top मारा था Bitcoin cryptocurrency ने वो लगबग 65,000 डॉलर के zone में था लेकिन उसके बाद में market में negative का माहोल बना जब लोग market में बोल रहेते कि 30,000, 40,000, 50,000 डॉलर के आसपास में जा चुका है अब आप लोग बोलेगे कि इस rate chart से हम को क्या benefit मिला तो benefit अभी आप लोगों को कैसे मिलेगा वो चीज जानने की कोशिस करिये सबसे important चीज तो यह है कि 64,000 डॉलर तक चला गया है Bitcoin का price कहां से 52,000 डॉलर के zone से इसका मतलब यहां से यहां तक लगभग 20% से जादा का profit देखने को मिला है Bitcoin में अब सबसे important चीज यह है कि जो main resistance निकल करके आएगा वो 65,000 डॉलर वाला zone होने वाला है और यह एक psychological area हो सकता है इसको break करने के लिए market में बहुत जादा positive sentiment की जरूरत है बहुत जादा volume की जरूरत है और total market cap में पैसा आना जरूरी है तभी यह 65,000 डॉलर को touch करेगा और उसके बाद में pump करेगा अब mail support की बात कर लेते हैं तो जो एक छोटा सा support है वो है 62,000 डॉलर के zone में क्यों अगर यहाँ पर 62,000 डॉलर को weekly candle या monthly candle में hold कर लेता है तो यकीन मानिए यहाँ पर आप लोगों को बहुत बड़ा benefit देखने को मिल सकता है कैसे अगर यहाँ पर 60,000 डॉलर भी bitcoin रोक लेता है अपने आपको कुछ दिनों के लिए तो उसके बाद में यही जो alt coins हैं उन सभी coins में आपको 25% से 50% तक pump देखने को मिलेगा क्योंकि bitcoin का dominance आल्रेडी मैंने आप लोगों के साथ में share किया है कि decrease होना start हो रहा है इसलिए alt coins में rally आप लोगों को देखने को मिल सकती है तो इसलिए बिल्कुल भी आप लोगों को panic करने के जरूरत नहीं है अगर वीडियो में information अच्छी लग रही है तो दिल से एक like जरूर करिएगा, कंजूसी मत करिएगा अब यहाँ पर जो bingyx cryptocurrency exchange है जो कि centralized है, यह एक Singapore based cryptocurrency exchange है जो कि लगभग यहाँ पर 40 million dollar का hack हुआ है अब पूरी worldwide इसके users हैं तो वहाँ पर आप लोगों को बिल्कुल भी panic करने के जरूरत नहीं है क्योंकि सबसे बड़ी बात तो यह 40 million dollar का hack हुआ है वो कोई बहुत बड़ा amount नहीं है लेकिन फिर भी जिसका भी hack हुआ है उसके लिए तो panic का माहोल बनता ही बनता है लेकिन इसके जो CEO है उन्होंने अपने Twitter पर officially tweet करके बताया है कि fund यहाँ पर आप लोगों का safe है आप लोगों को कोई भी problem नहीं होने चाहिए और यहाँ पर recovery हो जाएगी 24 hour के लिए एक दो दिन के लिए withdrawal यहाँ पर suspend किया गया है जैसे ही सारी चीजे clear cut हो जाएंगी उसके बाद में proper तरीके से start हो जाएगा अब यहाँ पर मैंने आप सभी लोगों को बताया था कि जितने भी centralized exchange होते हैं अगर hack हो जाते हैं चाहिए वो wajiri X हो coin DCX हो या फिर कोई other cryptocurrency का exchange हो जितने भी centralized exchange होते हैं वो 100% कहीं न कहीं यहाँ पर hack हो सकते हैं तो जब hack होंगे तो आपका fund अगर उस exchange पर रहेगा तो आपका fund यहाँ पर zero भी हो सकता है तो इसलिए मैं solution बताता हूँ आप सभी लोग ध्यान से जरूर सुनिएगा अगर आप bitcoin cryptocurrency industry में investment करते हैं long term के लिए तो आप सभी लोगों को एक चीज बहुत ही जादा जरूरी है जो कि ध्यान रखना है जितने भी decentralized exchange होते हैं DEX उस पर आप लोग holding आसानी से कर सकते हैं और बहुत सारे market में wallets भी आते हैं यहाँ पर भी आप लोग holding कर सकते हैं क्यों? क्योंकि आप लोगों को पता है कि centralized exchange के comparison में जितने भी decentralized exchange होते हैं वो maximum to maximum safe होते हैं और इसमें आप लोगों का बड़ा fund भी होता है तो इसलिए अपने fund को समालना आप लोगों की responsibility बन जाती है decentralized exchange जैसे यहाँ पर trust wallet है metamask है, pancake swap है, uni swap है, save pal है इस तरीके के बहुत सारे decentralized exchange है तो आप लोग यहाँ पर किसी भी DEX को wallet को use कर सकते हैं अपने portfolio को long term के लिए या फिर bull run के लिए hold कर सकते हैं वहीं पर अगर आप trading के सौकीन है तो आप लोग centralized exchange को use करिए जिस तरीके से binance exchange है अगर आप लोग यहाँ पर trading करते हैं चाहे आप spot की trading करिए या फिर futures की trading करिए अगर आप trading करने के सौकीन है तो यहाँ पर जो trading आप लोग करने वाले हैं वो आपका एक limited amount होने वाला है तो इसलिए यहाँ पर ज़्यादा risk भी नहीं रहेगा और आपका fund भी यहाँ पर safe रहने वाला है तो अब हम बात करेंगे सबसे important चीज कि यहाँ पर आप लोगों को पता है कि पूरी दुनिया में जो crypto currency का hub है वो दुबई माना जाता है लेकिन उसके बाद अगर हम बात करें तो सिंगापूर को भी लोग यहाँ पर crypto currency का hub मानते हैं लेकिन सबसे important चीज यह है कि जो बिंग एक्स cryptocurrency exchange मैंने बताया यह सिंगापूर based ही है लेकिन सिंगापूर की जो government है उसने कुछ rule regulations लगाए कुछ उनकी term condition है जिसकी वज़ा से बिंग एक्सेंज जो है वहाँ पर play store या फिर app store में available ही नहीं है जिस तरीके से इंडिया में बहुत सारे FIU compliance जो exchanges नहीं है या फिर हैं तो यहाँ पर बहुत सारे exchanges बैन हैं सेम उसी तरीके से सिंगापूर भी यहाँ पर इस तरीके से काम कर रहा है जो की अपने आप में एक बहुत अच्छी बात है consumer protection के लिए अब यहाँ पर जो Singapore government है उसकी कुछ सचाई या strategy जानना बहुत ही ज़ादा ज़रूरी है आप लोग Bitcoin cryptocurrency में काम करते हैं इसलिए तो जो cryptocurrency का जो support है government के द्वारा Singapore का वो एक on and average है कोई बहुत ज़ादा खास नहीं है हाँ India के comparison में बहुत ज़ादा support है लेकिन अगर वहीं पर हम बात करे technology की जिस तरीके से laser technology है blockchain technology है तो जो technology है इसको आख बंद करके support कर रही है Singapore government तो इसका मतलब है कहीं न कहीं vision बहुत ही ज़ादा clear है future बहुत ही ज़ादा bright है इसी की वज़ा से इतने बड़े-बड़े event यहाँ पर हो रहे अब Singapore में जो अभी recently event हो रहा है वो यहाँ पर token 2049 है अब आप लोग सोचिए वहाँ पर जितने भी बड़े-बड़े cryptocurrency के exchange है उसमें sponsored किये गए है उसमें appreciate किये गए है और सबसे बड़ी खास बात यह है कि दुनिया का top cryptocurrency exchange Binance यह भी वहाँ पर available है अब यहाँ पर जो Binance exchange है उसने officially announcement किया हुआ है अपना जो tap to earn project market में launch किया है जिसका नाम है Moonbix और यह Moonbix जो यहाँ पर आया है project वो 100% free में है जितने भी users होने वाले उन सभी लोगों को free में airdrop मिलेगा तो जो मेरा यहाँ पर expectation है अगर आप लोगों ने महनत कर लिया तो 2500 से 500 डॉलर तक आप सभी लोगों को free में मिल सकता है तो इसलिए आप लोगों को आज से ही पूरा जी जान लगा करके काम करना है maximum coins का आप लोगों को collection करना है अगर आप लोग कुछ extra reward पाना चाहते हैं या फिर extra points collect करना चाहते हैं तो जो मेरा link है उससे आप लोगों को extra reward मिलने वाले हैं link आपको मैंने video के description और comment box में भी दे दिया है और सबसे important चीज़ यह है कि market में बहुत सारे अच्छे अच्छे जो airdrop आएंगे उसको मैं अब अपने सिरफ और सिरफ telegram channel पर share करूँगा क्योंकि video बनाना उतना ज़ादा जरूरी नहीं है छोटा सा video होता है आसानी से लोग task complete कर लेते हैं तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि airdrop के उपर आप सभी लोगों का बहुत ज़ादा time waste ना हो तो इसलिए मैं अपने telegram channel पर जितने भी अच्छे quality के project आएंगे airdrop वो मैं share करूँगा तो इसलिए आज ही हमारे telegram channel को join कर लीजिए link आपको video के description और comment box में मिल जाएगी और airdrop से भी आप लोग लगपती ज़रूर बन जाएंगे क्योंकि आप लोगों को पता है not project ने भी लोगों को airdrop दिया dogs project ने भी लोगों को airdrop दिया उसी तरीके से moonbix भी बहुत ज़ादा आप लोगों को airdrop दे सकता है क्योंकि ये binance ने officially बोल दिया है कि मेरा project है तो इसलिए आप लोगों को पता है कि binance का नाम पूरी दुनिया में कितना ज़ादा है तो देर नहीं करना है link आपको video के description comment box में मिल जाएगी आज इसे word करना start कर दीजिए game खेल लीजिए आज के वीडियो में यही important updates थी आगर अभी भी आपके मन में कोई भी doubt है तो question करके comment section में पूछ लीजिएगा वीडियो को like जरूर कीजिएगा चैनल को subscribe कर लीजिएगा हम फिर मिलेंगे तब तक के लिए take care best आप लग have a nice day